Everyone, welcome back to the channel. I hope you guys are doing good. दोस्तों आज शेयर करने जा रही हूँ वर्ल्ड की सबसे ईजीएस्ट रेमेडी Grey hair के लिए। आपने आज तक जितनी भी रेमेडी यूज़ की होगी ना, इससे ईजी कोई हो नहीं सकता, मैं आपको बता रही हूँ, जो कि नेचुरल हो, बिना किसी केमिकल के। आपको क्या करना है, एक DIY powder बनाना है और इसे आपको मिक्स करना है अपने Shampoo के साथ। 10-15 मिनट्स लगाना है और उसके बाद आप देखेंगे ना, इमीडिएटली पानी से वॉश करने के बाद आपके बाल कितने ज़्यादा ब्लैक लगने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। लेना क्या है आपको, लोहे का बर्तन लेना है, लोहे की कढ़ाई प्रेफरेबली अगर आपके पास हो तो, नहीं तो कोई भी लोहे का वैसे ले लीजिएगा। Iron pot is mandatory guys, ऐसा नहीं कि आप ग्लास में करेंगे ये रेमेडी, ऐसा नहीं चलेगा। सबसे पहला इंग्रेडिएंट, की इंग्रेडिएंट जो हमें लेना है इस रेमेडी के लिए वो क्या है, वो है गाइस मेरा ऑल टाइम फेवरेट, जो मैं काफ़ी दिनों बाद यूज़ कर रही हूँ, पता नहीं क्यों मैं भूल गई थी इसे। यह है कलौंजी, यानी कि ब्लैक सीड्स, जिसे हम नाइजीरिया सीड्स भी कहते हैं। इसे आपको लेना है रैंडमली। मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच लिया है, आप रैंडमली अपनी हेयर क्वांटिटी के हिसाब से ले लीजिए। ये इतनी ज़्यादा मैजिकल है गाइज ना सफ़ेद बालों के लिए। आप मेरे देखेंगे पुरानी वीडियोस में काफ़ी ज़्यादा कलौंजी यूज़ करती थी। तो आपको क्या करना है, कलौंजी को ड्राई रोस्ट करना है इस तरह से आयरन पॉट में। इसे आपको रोस्ट करना है लो फ्लेम पे, बिल्कुल हाई फ्लेम पे नहीं करना है। लो फ्लेम करके इस तरह से रोस्ट करिए। ये अच्छे से जब तक भुन नहीं जाए, जब तक इसमें से अच्छा सा अरोमा नहीं आने लगे, स्मेल नहीं आने लगे, तब तक आपको इसे रोस्ट करना है बिल्कुल लो फ्लेम पे। दोस्तों कलौंजी एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है जो आपके बालों में मेलेनिन को प्रमोट करने का काम करते हैं, आपके बालों को हेल्दी और स्ट्रॉन्गर बनाते हैं, प्रीमेच्योर ग्रेइंग से बचाते हैं और जिनके बाल ऑलरेडी ग्रे हो चुके हैं उनमें कलर लाने का काम करते हैं। कलौंजी एक सुपर फूड है आपके बालों के लिए, चाहे आपके सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम हो या एक्स वाई जेड कोई भी प्रॉब्लम हो। इसे रोस्ट करके आप ऐसे रख सकते हैं, जैसे मैं रोस्ट कर रही हूँ ना, रोस्ट करके पाउडर बना के रख सकते हैं और फिर जब भी आपको यूज़ करना हो आप कर सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी किस तरह से इसे यूज़ करना है जो इमीडिएटली आपके बालों को ब्लैक कर दे। रोस्ट करने के बाद मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी एक दूसरे कंटेनर में। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और पॉट हमारा, आयरन कढ़ाई हमारी अभी भी गर्म है, तो इसमें हमें दूसरा इंग्रेडिएंट डालना है। पहले इसे मैं अलग कर लूँ, इसे ठंडा करके हम ग्राइंड करेंगे। और कढ़ाई हमारी अभी भी गर्म है तो इसका हमें फुल यूज़ करना है। दोबारा से हमें गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना है। इस तरह से हल्के गर्म कढ़ाई में ही ना हमें क्या करना है, हिना डालना है। हिना यानी कि मेहंदी। मेहंदी डाल दीजिए और इस तरह से इसे हल्का सा रोस्ट करिए। मेहंदी को हमें ब्लैक नहीं करना है, थोड़ा सा रोस्ट करना है, हल्का सा। जितनी कढ़ाई गर्म है ना बस उतना ही रोस्ट करना है दो मिनट के लिए, और ज़्यादा इसको ब्लैक नहीं करना है, दोबारा से बता रही हूँ। मीनवाइल हम क्या करेंगे, कलौंजी को हम ग्राइंडर जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। जितना फाइन पाउडर आपसे बन सके वेल एंड गुड, फाइन से फाइन पाउडर बनाइएगा, आपको लगाने में ईजी होगा। ये ब्लैक सा पाउडर हमारा बन के तैयार है। इसमें हम क्या करेंगे, वो जो मेहंदी हमने रोस्ट की थी वो इसे में डाल देंगे और ये हमारा जो एक आप इसे कह सकते हैं एक मेलेनिन पाउडर, एक Grey hair पाउडर बन के तैयार हो जाएगा। इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं शेल्फ पे आराम से एक महीने के लिए, ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है।
अब इसे लगाने के लिए हम इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे एलोवेरा जेल। किसी भी ब्रांड का एलोवेरा जेल ले लीजिए, एक से दो चम्मच, इसे मिक्स कर लीजिए। एलोवेरा जेल मैंने क्यों ऐड किया है, मैं मोस्टली ऐड करती हूँ ताकि बाल रफ एंड ड्राई नहीं हो और एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बनाने में भी हेल्प करेगा। साथ ही साथ आपको ऐड करना है इसमें अपना फेवरेट Shampoo, जो भी आप Shampoo यूज़ करते हैं ना वो इसमें ऐड कर लीजिए। ऐसा नहीं है कि कोई स्पेसिफिक Shampoo आपको यूज़ करना है। यहाँ पर मेरा एलोवेरा जेल ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है तो मैं उसी को <laughs> निकालने की कोशिश कर रही थी। इसके बाद आपको देखिए पेस्ट बन गया है। अब अपना Shampoo डाल लीजिए, कोई भी Shampoo, जो भी Shampoo आपके पास है, इसे अच्छी क्वांटिटी में डाल के मिक्स कर लीजिए। ये देखिए लग रहा है ना हेयर पैक, ये एक Shampoo हेयर पैक बन के तैयार हो गया। इसे आपको स्टोर मतलब रखने की ज़रूरत नहीं है कि ओवरनाइट रखना है या दो तीन घंटे रखना है, कुछ रखना नहीं है। मैंने जार में डाल लिया और मैं इसे अपने वॉशरूम में ही रख दूँगी अब शेल्फ़ पे। और इसे हमें अप्लाई कर लेना है, जैसे आप Shampoo अप्लाई करते हैं ना बिल्कुल वैसे ही, पानी को मिक्स नहीं करना है। देखिए क्या बढ़िया ये पैक बन के तैयार हुआ है। बनाने में तो मुझे बहुत मज़ा आ रहा था, बट मुझे लगा पता नहीं रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, ट्राई करके देखते हैं। चलिए आगे आप भी देखिए। अब ये है हमारा Shampoo हेयर पैक जो मैंने जार में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे मैं ऐसे ही अपने वॉशरूम में रख दूँगी। इसे आपको अपने Grey hair पे लगाना है। कंसिस्टेंसी देखिए, बिल्कुल सेमी थिक सी कंसिस्टेंसी है। ये देखिए फाइन पाउडर बनाएंगे ना तो लगाने में इजी होगा, बट अगर मेरे जैसा थोड़ा सा थिक पाउडर बना है तो इसे आपको प्लेस कर देना है अपने Grey hair पे। देखिए मैं मसाज करते हुए लगा रही हूँ और उसके बाद क्या करूँगी, प्लेस कर दूँगी। जहाँ पे Grey hair है ना वहाँ ऐसे डैब डैब करके प्लेस कर दीजिए कि वो स्टिक हो जाए आपके बालों में, इस तरीके से। ये देखिए इस तरह से वो बालों को बहुत ईजिली पकड़ लेता है, क्योंकि Shampoo और एलोवेरा जेल है तो काफ़ी अच्छे से ये आपके बालों को पकड़ कर रखता है। बट आपको मेक श्योर करना है कि सारे Grey hair कवर हो जाएं और अच्छे से ये बालों की पकड़ इसमें हो, तभी वो कलर आएगा आपके बालों में, है ना। इस तरीके से लगा लीजिए और ऐसे प्लेस कर दीजिए अपने बालों में। चाहे तो आप पूरे बालों में लगा सकते हैं, स्कैल्प में लगा सकते हैं, या तो फिर मेरी तरह आगे आगे लगा सकते हैं जहाँ पे आपको Grey hair है। देखिए इस तरह से मैंने लगा दिया है। और मैं Shampoo तो हम ज़्यादा देर रखते नहीं हैं, पंद्रह मिनट में रखूँगी, पंद्रह से बीस मिनट मैक्सिमम। बीस मिनट के बाद देखिए इस तरह से ड्राई हो गए हैं मेरे बाल। मैंने शावर कैप नहीं लगाया था, इस तरह से ड्राई हो गए हैं। अब चलिए इन्हें वॉश करके आते हैं। अब Shampoo इसमें ऑलरेडी मिक्स था तो मैंने बस प्लेन वाटर से इसे धो लिया है। And to my surprise guys, I am amused कि कैसा रिजल्ट इतना अच्छा आ सकता है, वो भी इतनी जल्दी। ये देखिए, ये है कलौंजी का कमाल। कलौंजी को जब आप ग्राइंड करते हैं ना, एक तरह का ऑयल वो रिलीज़ करता है, जो कलौंजी का ऑयल होता है वो रिलीज़ करता है, जिसका मैजिक आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। Shampoo के साथ मिलके, एलोवेरा जेल के साथ मिलके, हिना भी मैंने ऐड किया था, इतना बढ़िया कलर मुझे मिलेगा मुझे विश्वास नहीं था। मुझे लगा था कि फर्स्ट बारी में तो बिल्कुल ही नहीं मिलेगा, दो तीन बार ट्राई करना पड़ेगा, बट क्या गजब का रिजल्ट आया है। आप देख सकते हैं मेरी एक्साइटमेंट। मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ कि कोई झंझट नहीं है ओवरनाइट सोक करने का कोई भी चीज़, बस पंद्रह मिनट लगाया and you are good to go.
Shampoo अगर आपको कम लगे तो आप और Shampoo मिला लीजिएगा बाद में यूज़ करते वक्त। ये देखिए क्या जेट ब्लैक कलर आया ना, बाल आप पहले मैंने देखे थे कि गोल्डन ब्राउन टाइप के लग रहे थे और अभी बिल्कुल ब्लैक लग रहे हैं स्क्रीन पे। डेफिनेटली गाइस इसे यूज़ करिएगा, अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करिएगा। मैं ज़्यादा तारीफ़ करूँ उससे अच्छा है कि आप खुद यूज़ करके मुझे बताएं, है ना। तो यूज़ करिएगा, फोटोग्राफ मेरे साथ शेयर कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे, that is it's me Manisha Pranay, या फिर मुझे मेल कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी आपको मिल जाएगी चैनल के अबाउट सेक्शन में। चलिए, पसंद आई ये वीडियो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा एंड मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.